Hello student, SM Education Services के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। तो आज मैं बात करने जा रहा हूँ MCC ROUND 1 यानी कि ऑल इंडिया 50% कोटे के जो सीट ROUND 1 का seat allotment हुई है। वैसे स्टूडेंट को जो कि कंफ्यूज है, एक नोटिस आया था 27 अप्रैल 2020 के MCC के ऑफिशियल साइट पे। तो इस नोटिस को लेके काफ़ी सारे स्टूडेंट चिंतित में चिंतित हैं कि क्या होगा। इस पे नोटिस पे लिखा हुआ है कि वैसे स्टूडेंट जिन्हें कि MCC यानी कि ऑल इंडिया ROUND 1 में जिन्हें सीट अलॉट हो चुका है, वो STATE ROUND 1 में तभी पार्टिसिपेट कर पाएंगे जब उन्हें MCC यानी कि ऑल इंडिया ROUND 1 का सीट को सरेंडर करना होगा, यानी कि रिजाइन देना होगा। तो इससे घबराने की बात नहीं है, आप इस वीडियो को देखें अच्छे से, आपको सारा चीज़ समझ में आ जाएगा। ये देखिए आपका आया था 27 अप्रैल 2020 का नोटिफिकेशन। तो इसमें लिखा हुआ है कि आपको ROUND 1 STATE counselling जो स्टूडेंट ROUND 1 में पार्टिसिपेट कर रहे हैं स्टेट में और उन्हें ऑल इंडिया में भी ROUND 1 में सीट अलॉट हुआ है, तो उन्हें ROUND 1 ऑल इंडिया का सीट को रिजाइन करना होगा, तभी आप स्टेट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो इससे आपको घर घबराना नहीं है। क्या होता है कि आपको ऑल MCC का जो रिजाइन का डेट दिया हुआ है यानी कि सरेंडर का जो लास्ट डेट है वो 4 अप्रैल 2020 शाम 5 बजे तक है, ठीक है। और ऑल इंडिया का जो भी counselling हो रही है, जो भी कंपनी counselling कंडक्ट करा रही है, एजेंसी का counselling कंडक्ट करा रही है, ये सारे का एक मीटिंग हुआ था, एक मीटिंग का गठन हुआ था। उस मीटिंग में बताया गया था कि जितने भी स्टेट है इंडिया के, जितने भी स्टेट है, जितने भी counselling STATE ROUND 1 की हो रही है, उसका रिजल्ट यानी कि उसका अलॉटमेंट आपको 4 अप्रैल 2020 तक पब्लिश कर ही देना है एनी how. तो यदि वैसे स्टूडेंट जिनका कि ROUND 1 का रिजल्ट, वैसे स्टूडेंट जिनका कि ROUND 1 का रिजल्ट अगर किसी भी स्टेट में से पार्टिसिपेट करते हैं, उनका 4 अप्रैल 2020 से पहले आ जाता है, तो उनको डरना नहीं है। अगर उनको स्टेट में जाना है तो स्टेट में जाएंगे रिजल्ट आने के बाद, या फिर उनको MCC ROUND 1 यानी कि ऑल इंडिया कोटे के थ्रू अगर अपग्रेड करना है तो ऑल इंडिया का चॉइस कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, जैसे सपोज डेट मान लीजिए कि आपको STATE ROUND 1 में सीट मिला और ऑल इंडिया में भी सीट मिला है, और सीट रिजाइन करने का जो ऑल इंडिया का डेट दिया गया है वो 4 अप्रैल 2020 को शाम 5 बजे तक। और इससे पहले यदि आपको STATE counselling का रिजल्ट आता है तो आपको अगर स्टेट का सीट अच्छा लगता है या फिर स्टेट में आप लगता है कि आपको अपग्रेड होके और अच्छा सीट मिल जाएगा, और आपको लगता है कि MCC यानी कि ऑल इंडिया से जो मैंने सीट प्राप्त किया था उसको छोड़ दूं या फिर उसे अपग्रेड करने के बावजूद भी अच्छा सीट नहीं मिल सकता है, तो आप दोनों में से कोई एक को पकड़ सकते हैं। इस सिचुएशन में क्या होगा कि यदि आपको स्टेट का रिजल्ट चार, फोर अप्रैल 2020 को शाम पाँच बजे से पहले आता है तो आप रिजाइन कर सकते हैं। ऑल इंडिया ROUND 1 का जो सीट अलॉट हुआ है उसको आप रिजाइन दे सकते हैं। तो इससे बिल्कुल डरना नहीं है, बिल्कुल मतलब परेशान नहीं होना है। और ऐसे भी स्टेट हैं, दो तीन स्टेट हैं जिनका कि रिजल्ट में हो सकता है डिले होगा, काफ़ी लेट होगा, जैसे महाराष्ट्र हो गया, उत्तराखंड का भी ऐसा ही सिस्टम है शायद। उत्तराखंड में भी आपका लगभग फोर अप्रैल शाम को आठ बजे यानी कि रात्रि आठ बजे तक रिजल्ट आने वाला है। तो हो सकता है कि इसके लिए एमसीसी का जो आ, सरेंडर का जो डेट दिया गया है, यानी कि सरेंडर का रिजाइनिंग का जो डेट दिया गया है उसको एक्सटेंड करेगा, बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, तो इससे आपको घबराना नहीं है। अब बात करते हैं थोड़ा उत्तराखंड के और उत्तराखंड के बारे में। तो उत्तराखंड का जो रिजल्ट आएगा वो एट पी एम को आएगा, फोर अप्रैल को एट पी एम तक आपका रिजल्ट पब्लिश्ड होगा। हो सकता है इससे पहले आएगा, जो शेड्यूल पे डेट दिया हुआ है उससे आपको बिल्कुल सोचना नहीं है, उसके चक्कर में नहीं पड़ना है। देखिए ये हो सकता है आपको एट पी एम से पहले भी पब्लिश्ड हो सकता है। ठीक है, अब बात करते हैं उत्तराखंड में जो मेरिट लिस्ट जो पब्लिश्ड हुआ है उसमें क्या हुआ है। नीट पीजी 2020 का जो मेरिट लिस्ट आया है इसमें जो कितने स्टूडेंट पार्टिसिपेट किए हैं उत्तराखंड के लिए, तो उत्तराखंड के लिए टोटल अगर बात करें तो नीट पीजी 2020 में 417 स्टूडेंट पार्टिसिपेट किए हैं। और वहीं बात करते हैं नीट पीजी 2019 में तो 485 स्टूडेंट पार्टिसिपेट किए थे। अगर हम 19 और 20 का 19 2020 और 2019 का कंपैरिजन करें तो नीट पीजी 2020 में उत्तराखंड में एट सिक्सटी एट स्टूडेंट कम पार्टिसिपेट किए हैं, मतलब 68 स्टूडेंट कम रजिस्ट्रेशन वहाँ पे किए हैं, ROUND 1 में जो रजिस्ट्रेशन किए हैं वो कम किए हैं। ठीक है, तो आपको वहाँ पे पॉसिबिलिटी है, वहाँ पे चांसेज है कि आपको सीट मिल सकता है। दूसरी बात, अगर प्राइवेट की बात करें, जिस जो स्टूडेंट प्राइवेट के लिए पार्टिसिपेट किए हैं, अदर स्टेट से हैं या फिर उत्तराखंड से हैं, जिनको कि सिक्योरिटी अमाउंट 2 लाख रुपये देने पड़ा था, तो उनके लिए भी बहुत बड़ी अच्छी खुशखबरी है कि वहाँ पे अगर नीट पीजी 2019 के बात करें तो 401 स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया था ROUND 1 के लिए। वहीं नीट पीजी 2020 के बात करें तो 321 स्टूडेंट पार्टिसिपेट किए हैं। तो टोटल अगर बात करें तो पिछले साल के अकॉर्डिंग, पिछले साल के अनुसार तो 120 स्टूडेंट ROUND 1 में कम पार्टिसिपेट किए हैं, यानी कि पिछले साल के अनुसार इस साल 120 स्टूडेंट कम पार्टिसिपेट किए हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे उत्तराखंड के, तो जो मेरिट लिस्ट पब्लिश्ड हुई है उत्तराखंड का, तो उस पर भी थोड़ा फोकस किए अभी हम। अब बात करते हैं इस मेरिट लिस्ट के आधार पे जो भी स्टूडेंट पार्टिसिपेट किए हैं तो इसमें कौन-कौन से ब्रांच में आपको बेनिफिट मिल सकता है। तो इसमें आपको कहीं ना कहीं जनरल सर्जरी, जनरल सर्जरी आपको मिलने की चांसेस ज़्यादा है कम अच्छे रैंक नहीं भी है फिर भी आपको मिल सकता है, थोड़ा नीचे जाएगा। ईएनटी नीचे जाएगा, एनेस्थीसिया नीचे जाएगा, मेडिसिन नीचे नहीं जाएगा, लेकिन थोड़ा बहुत जा सकता है। अब बात करते हैं हम अगर और भी ब्रांचेज का, तो उसमें थोड़ा बहुत आपको ऊपर नीचे होने की चांसेज है, लेकिन जो मैंने ब्रांचेज अभी बताया वो ब्रांच बिल्कुल नीचे जाने के चांसेज हैं और जाएंगे भी, ठीक है। अब बात करते हैं बिहार का, तो बिहार के स्टूडेंट काफ़ी परेशान हैं कि अभी तक वहाँ का मेरिट लिस्ट जारी नहीं किया गया है। एक न्यूज़पेपर में भी आया था जो कि मैं आपको बताता हूँ, इस पेपर कटिंग में लिखा हुआ है, आप पढ़िए, ध्यान से पढ़ सकते हैं। लिखा हुआ है नीट पीजी के लिए मेरिट लिस्ट नहीं हो सकी जारी, विभाग से मार्गदर्शन मिलने का इंतजार। यानी कि नीट पीजी का जो आपको तीन तीस अप्रैल से जो ऑनलाइन चॉइस फिलिंग होना था, यानी कि बिहार का, तो बिहार का अभी तक मेरिट लिस्ट जारी नहीं किया गया है, ना ही सीट मैट्रिक्स जारी किया गया है। तो बहुत सारे स्टूडेंट परेशान हैं, तो इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये आ, कल तक, कल आपको शाम तक हो सकता है अपडेट हो जाएगा। अगर मेरिट मेरिट लिस्ट नहीं भी आती है तो आपको counselling कर सकते हैं, लेकिन हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि आपको मेरिट लिस्ट आएगा। बहुत सारे स्टूडेंट के, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि परेशान हैं कि मेरिट लिस्ट नहीं आएगा सर, लेकिन मेरिट लिस्ट आएगा। जब तक मेरिट लिस्ट आएगा ही नहीं तब तक आप चॉइस कैसे कर पाएंगे। तो मेरिट लिस्ट हंड्रेड परसेंट आएगा, आप लोग को बिल्कुल होल्ड कीजिए, आप टेंशन मत लीजिए। आपका जो डेट है, आप counselling ROUND 1 में पार्टिसिपेट करेंगे, टाइम है, बिहार थोड़ा सा लेट है तो लेट होने से आपको मतलब घबराना नहीं है, सारे चीज़ें टाइम से होते रहेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं बिहार का, तो बिहार में भी अगर बात करें तो पिछले साल के अकॉर्डिंग नीट पीजी 2019 के तुलना में नीट पीजी 2020 में भी ROUND 1 में बहुत कम स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया है। ये उत्तराखंड के जैसा ही बिहार में भी देखने को मिल रहा है, तो आपको कहीं ना कहीं बिहार में भी बेनिफिट मिलेगा जो स्टूडेंट बिहार के लिए पार्टिसिपेट किए हैं। अब बात करते हैं हम कर्नाटका का, थोड़ा सा कर्नाटका पर ध्यान डालते हैं, कर्नाटका पर नज़र डालते हैं। कर्नाटका के एक फ्रेश वीडियो आएगा, इसके बाद जस्ट ही आने वाला है, अपलोड हो रहा है, तो आप उसको भी देखेंगे, लेकिन थोड़ा सा इसमें जिक्र करते हैं। कर्नाटका का वेरिफिकेशन मेरिट लिस्ट जारी कर दिया गया है, जो पिछले साल के तुलना में काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया है, काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट ने ROUND 1 में रजिस्ट्रेशन किया है। इससे आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पे जितने भी स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया है उसमें से ऐसे स्टूडेंट पार्टिसिपेट किए हैं लगभग 80% जिनका कि वहाँ सीट मिलने की चांसेस ही नहीं है, जिनका रैंक लगभग 20,000 प्लस है, वो लगभग 75 टू 80% स्टूडेंट ने वहाँ रजिस्ट्रेशन किया है।
ठीक है, अब बात करते हैं हम कि अब जो Karnataka ने जो नोटिफिकेशन जारी किया है उस पर थोड़ा ध्यान, नोटिफिकेशन के बाद थोड़ा सा कट ऑफ पे हम ध्यान डालेंगे, कट ऑफ क्या जानने वाला है। तो देखिए यहाँ पे जो दिया हुआ है hosting of verification list, verification list 29 April 2020, download of verification slip, यानी कि जो वेरिफिकेशन स्लिप डाउनलोड करने का जो डेट दिया गया है 29 अप्रैल 2020 से 2 मई 2020 बिफोर 8 ए एम, यानी कि सुबह, यानी कि 2 मई 2020 के सुबह 8 बजे तक ही आप डाउनलोड कर सकते हैं वेरिफिकेशन स्लिप। इसके बाद display of seat matrix and fee structure for all disciplines, ठीक है, आपको जो फी स्ट्रक्चर और सीट मैट्रिक्स जो आपको पब्लिश्ड होगा वो 30 मई 2020 मॉर्निंग सेशन में, यानी कि आज सुबह तक आपको जो है फी स्ट्रक्चर और सीट मैट्रिक्स आ जाएंगे। इसके बाद दिया हुआ है option entry by eligible candidate, जो ऑप्शनल एंट्री जो करता है एलिजिबल Candidate को, after downloading the verification slip candidates have to enter the option. वैसे स्टूडेंट ही सिर्फ चॉइस फिलिंग कर सकते हैं, वैसे स्टूडेंट एलिजिबल हैं ऑप्शनल एंट्री के लिए जो कि वेरिफिकेशन स्लिप Candidate ने डाउनलोड करके इंटर ऑप्शन किया है। तो इसका जो डेट दिया हुआ है चॉइस फिलिंग का वो दिया हुआ है आफ्टरनून सेशन ऑन, यानी कि दोपहर 30 अप्रैल 2020, दोपहर को 30 अप्रैल 2020 से 2 मई 2020 को सुबह 10 बजे तक, यानी कि सुबह 10 ए एम तक, ठीक है। इसके बाद publication of mock allotment result, जो मॉक रिजल्ट अलॉटमेंट जो आपको पब्लिश किया जाएगा वो आपका होगा, वो होगा आपको 2 मई 2020 को शाम 8 पी एम तक, ठीक है, आपका 8 पी एम तक आपको मॉक रिजल्ट आ जाएगा, मॉक अलॉटमेंट आ जाएगा। इसके बाद provisional of the chance option entry by eligible candidate, sorry provision to change option entry by eligible candidate. इसके बाद आपको अगर जो स्टूडेंट एलिजिबल हैं मॉक अलॉटमेंट के बाद वो आप एडिट कर सकते हैं ऑप्शनल एंट्री, यानी कि चॉइस फिलिंग आप एडिट कर सकते हैं। इसके लिए आपको अलॉटमेंट के बाद, मॉक अलॉटमेंट के बाद 24 घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा, 24 आवर्स का। इसके मध्य में आपको अगर चाहें तो आप चॉइस एडिट कर सकते हैं। इसके बाद public, publication of final, sorry publication of first round allotment result, जो आपको फर्स्ट राउंड का जो फाइनल रिजल्ट जो अलॉटमेंट होगा, अलॉटमेंट पब्लिश किया जाएगा वो 4 मई 2020 को शाम 5 बजे तक आ जाएगा। 5 बजे तक नहीं, 5 बजे से पहले ही पब्लिश कर दिया जाएगा। तो आपको बताता हूँ अब Karnataka का, Karnataka का कट ऑफ क्या रहने वाला है। अगर जनरल मेडिसिन की बात करें, अगर जनरल मेडिसिन का बात करें जिनका, जिन कॉलेज का फी 8,72,000 आठ सौ sorry eight lakh twenty two thousand five hundred and fifty rupees है, उसको जनरल मेडिसिन के कट ऑफ लगभग लगभग बारह से चौदह हज़ार के बीच में क्लोज हो सकता है। बारह से चौदह हज़ार रैंक तक सीट मिलने की चांसेस है। ठीक है, हो सकता है ये ऊपर बारह तक ही रह जाए, बारह साढ़े बारह तक, लेकिन बारह से चौदह के बीच में जाने के चांसेस है। अगर बात करते हैं जनरल मेडिसिन का, जिनका कि फी चौबीस lakh twenty four lakh fifty seven thousand है जिन कॉलेज का फी, उनका जो क्लोजिंग रैंक रहेगा जनरल मेडिसिन के लिए वो रहेगा रहेगा लगभग fifteen thousand to sixty sixteen thousand. ठीक है, अब बात करते हैं ऑप्स गायनी का। अब बात करते हैं आदि चुनचुनगिरी का। तो आदि चुनचुनगिरी का जो क्लोजिंग रैंक रहेगा जनरल मेडिसिन के लिए वो रहेगा कम आपको लगभग twenty eight thousand to twenty nine thousand. ठीक है, अब बात करते हैं ऑप्स गायनी का। ऑप्स गायनी का भी आपका ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, ऑप्स गायनी थोड़ा ऊपर ही क्लोज हो जाएगा। इसके बाद आपको थोड़ा सा सर्जरी और ऑर्थो नीचे तक जाने की चांसेस है, बाकी सारे ब्रांचेज आपको ऊपर जाएंगे। Anaesthesia, ENT, general surgery, ortho, ये सब ब्रांचेज थोड़ा नीचे तक जाएंगे, लेकिन बाकी जितने भी हैं आपका derma, radio, general medicine, obs gynae, paediatrics, pulmonary, ये सारे जो ब्रांचेज हैं ये ऊपर रहेंगे। ठीक है, तो आपको थोड़ा सा इस पर फोकस करना है, ज़्यादा ऊपर नहीं रहेगा और ज़्यादा नीचे नहीं रहेगा। कोई कोई ब्रांच ऊपर रहेगा लेकिन कोई कोई ब्रांचेज में नीचे जाने की चांसेज है। तो दोस्तों इसके बावजूद भी अगर किसी भी तरीके का आप लोगों को प्रॉब्लम आती है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में कांटेक्ट नंबर दिया हुआ है। और यदि आप लोगों को counselling guidance लेना हो तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अच्छे काउंसलर हैं, एक्सपर्ट हैं, जो कि आपको हर संभव आपको अच्छी एफर्ट देंगे, अच्छे रिजल्ट देंगे। Thank you दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही।